गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम इकोनॉमिक्स का फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करेंगे Poverty Poverty मीन्स गरीबी। कौन किसको हम गरीब बोलते हैं, किसकी कितनी सैलरी कम होने से, कितनी इनकम कम होने से हम उसको गरीब कहते हैं। तो ये सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि who is poor, what are the types of poverty, what are the causes of poverty, what are the trends of poverty, what are the measures undertaken by government. तो ये सब Poverty गरीबी के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। Let us start what is poverty and poverty line. Poverty and richness are relative term. गरीबी और जैसे हम बोलते हैं रिच और पुअर, ये दोनों ही रिलेटिव टर्म्स हैं, एक दूसरे से इन दोनों का लिंक है। It can't be said who is poor और रिच, ये कभी नहीं कह सकते who is poor और रिच, कि कौन अमीर है कौन गरीब है। Meanings of these terms change with change in place, situation and country. ये दोनों ही टर्म कंट्री सिचुएशन चेंज होने से चेंज हो सकती है। जैसे कि इंडिया में अगर किसी के पास वन थाउजेंड रुपीज़ हैं तो उसकी कंडीशन ठीक है, एक दिन का उसके पास पैसे पड़े हैं। बट वही अगर कंट्री चेंज हो जाए तो कहीं कुछ कंट्रीज़ ऐसी होती हैं जहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ की कोई कीमत नहीं है, वहाँ पे महंगाई इतनी है। Okay, so we can say that situation, place, country change होने से इन दोनों टर्म्स का मीनिंग भी चेंज हो सकता है। Now what is poor या who is poor? A person who is rich in village. तो हम बोल सकते हैं जो पर्सन रिच है विलेज में, वो गांव में रहता है, वो वहाँ पे अमीर है, सरपंच है वहाँ का, उस पास बहुत पैसा है। May not be rich in city, but वो पर्सन अगर शहर में जाता है तो वहाँ पे रिच नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगाई है, उसके थोड़े पैसे भी उसको कम लगेंगे। So who is rich in India may not be rich in USA. क्या पता इंडिया में रिच पर्सन यूएसए में रिच ना हो, क्योंकि वहाँ पे भी वैसे ही same to same poverty, sorry money value different है। Similar in the case of poverty, who is poor, what is poverty is the topic of this chapter. इस चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे कि who is poor और what is poverty. Now according to Dandekar and Rath, ये मतलब इन्होंने डेफिनेशन दी है Poverty की, those who do not get twenty two fifty, two thousand two hundred fifty calories of food daily are below the poverty line. Jin persons को एक दिन का who do not get बाईस सौ पचास कैलोरी फूड डेली का नहीं मिलता, खाने को इतना भोजन नहीं मिलता, उनको हम क्या कहते हैं, बिलो the Poverty line के वो गरीब, गरीबी रेखा से नीचे हैं।
Okay, now the persons living below poverty line is called poor. जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं उनको हम क्या बोलते हैं? पुअर बोलते हैं। सो नेक्स्ट Poverty का मीनिंग, Poverty लाइन का मीनिंग खुद रीड करना है। Now the what, who is poor? Poor कौन होता है? He does not have two meals a day. उसको दो दिन का भोजन एक दिन में नहीं मिलता जिस पर्सन को, उसको हम बोलते हैं गरीब। ही पोजेसेस फ्यू एसेट्स, उसके पास बहुत कम एसेट्स हैं, जै-, जैसे कपड़े बहुत कम हैं, बेड की यूटेंसिल्स बर्तन बहुत कम है, उसके पास मतलब फर्नीचर वगैरह कुछ नहीं है। ही लिव्स इन कच्चा हट, वो कच्चे घर में रहता है, कोई पक्का घर नहीं है। He is landless, ज़मीन नहीं है उसके पास। He does not basic literacy and skill, कोई लिटरेसी नहीं है, स्किल नॉलेज नहीं है, फिजिकली वीक है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, लोन नहीं है। मीन्स इन पर्सन, जो पर्सन ये फुलफिल कंडीशंस कर रहा है तो वो क्या है? पुअर पर्सन है। Okay, now the next is categories of poor people. अब पुअर गरीब लोगों की भी कैटेगरीज बनाई जाती हैं। First one is chronic poor and second is transient poor. Chronic poor आगे हम टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, always poor, usually poor. Always poor, they usually live poverty line. Example casual and landless worker. ये आमतौर पे Poverty लाइन के नीचे ही रहते हैं। आगे क्या रहा है chronic poor, they move in and out of poverty. Example small farmers and seasonal workers. तो वो वर्कर्स जिनका, जिनकी रिचनेस और पुअरनेस टाइम पे डिपेंड करती हैं, वो होते हैं ट्रांजिएंट पुअर। क्रोनिक जो आम तौर पे ऑलवेज ही क्या होते हैं, Poverty लाइन के नीचे ही होते हैं आमतौर पे। वो ट्रांजिएंट टाइम पीरियड पे डिपेंड करते हैं, कभी अमीर कभी गरीब। जैसे कि, अ, किसान है, किसान क्या होता है, सीज़न में काम चलता है तो उस टाइम उनके पास पैसा होता है, बट सीज़न जाने के बाद उनके पास उस टाइम फसल नहीं होती, काम नहीं होता और पैसे की भी कमी होती है। So the next is important है ये क्वेश्चन टू मार्क्स के लिए, what is relative and absolute poverty? Relative poverty refers to the poverty of people in comparison to other people, region और नेशन। रिलेटिव Poverty, रिलेटिव गरीब पुअर हम किसको बोलते हैं? जब हम एक पर्सन का कंपेयर दूसरे से करते हैं, एक कंट्री के लोगों का कंपेयर दूसरी कंट्री दूसरे रीजन के लोगों से करते हैं, तो हम बोलते हैं रिलेटिव पुअर, कि इंडिया में ये अमीर है but as compare to USA ये पर्सन गरीब है, तो that is relative poverty. It is related to inequality and comparison of income. Compare करते हैं हम इनकम का, इंडिया का और यूएसए का। India is relatively poor than USA, तो इंडिया का कंपैरिजन किससे हुआ? यूएसए से, तो इंडिया गरीब है, तो ये क्या है? Relative poverty. Now the second is absolute poverty.
Absolute poverty refers to the total number of people living below. Absolute means fix. जितने फिक्स लोग Poverty लाइन के नीचे हैं वो होते हैं एब्सोल्यूट पुअर। जो एब्सोल्यूट जो फिक्स पर्सन्स गरीबी रेखा के नीचे हैं, ठीक है, तो उनको बोलते हैं absolute poor. In India 29.8 of the total population is absolute poor. तो इंडिया में 2009-10 के अकॉर्डिंग 29% लोग क्या है, गरीब हैं, एब्सोल्यूट Poverty लाइन के नीचे हैं। So next topic is trends of poverty in India. Trend discuss करेंगे, नेशनल ट्रेंड, नेशनल लेवल पे ट्रेंड डिस्कस करेंगे पूरे इंडिया लेवल का अगर हम बात करें तो फर्स्टली देखो 1960 इकसठ में थी नंबर ऑफ पुअर्स कितने थे, सतारह करोड़। ओके, 17 करोड़ थे जो पुअर काउंटिंग थी। फिर पुअर बढ़ गए, नंबर ऑफ पुअर्स बढ़ गए इंडिया में, फिर 32 हो गए, फिर 26 कम हो गए, फिर 40, 35। तो ये ट्रेंड है नेशनल लेवल का। तो आपने इनमें से कोई भी दो तीन पॉइंट्स लर्न करने हैं। Okay, now the next is, now the next is, ये देखो आपको बार डायग्राम सिखाया हुआ है ना प्लस वन में, तो आपने उसी से इसको रिलेट करना है। देखो जो डार्क कलर है वो नंबर ऑफ पुअर्स के लिए है और जो लाइट कलर है वो परसेंटेज को शो किए इन्होंने। ये देखो यहाँ पे नंबर ऑफ पुअर्स भी हैं और परसेंटेज भी है। सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, 17। सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी है, 46। तो ऐसे ही हमने इसका बार डायग्राम शो करना है। पहले तो देखो 1960 इकसठ का पहले तो नंबर ऑफ पुअर शो कर दो, फिर उनकी ये परसेंटेज आ गई, फिर ये नंबर है, सॉरी ये नंबर है, ये परसेंटेज है, मीन्स पहले number percentage. Multiple bar diagram आपको प्लस वन में करवाया हुआ है तो उसी से ही रिलेट ये किया हुआ है। Next is rural urban trend. Rural मतलब जैसे रूरल शहर में जो लोग रहते हैं और अर्बन जो शहर में रहते हैं, रूरल जो गांव में रहते हैं, तो उन दोनों का कंपेयर करते हैं हम। देखो अर्बन में कितने गरीब हैं, 38.2, बट रूरल में कितने गरीब हैं, 51। तो ये कंपैरिजन आपने लर्न करना है। ओके, तो पहले हमने किया नेशनल लेवल पे, फिर हमने किया रूरल अर्बन लेवल पे, अब ये है स्टेट लेवल पे कंपैरिजन। तो आपने कोई भी दो तीन पॉइंट इनमें से लर्न करने हैं। Next topic is causes of poverty. क्यों गरीबी बढ़ रही है, क्या रीजंस हैं। First one is heavy pressure of population. दिनों दिन जनसंख्या बढ़ने से गरीबी भी बढ़ रही है, क्योंकि गरीबी जनसंख्या बढ़ेगी तो खाने वाले लोग ज़्यादा होंगे और इतनी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होगी तो लोग वो प्रोडक्शन प्राइजेस क्या हो जाएंगे, इंक्रीज़ हो जाएंगे और उससे हम गरीबी बढ़ती जाती है। सेकेंड इज़ अनएम्प्लॉयमेंट, नौकरियाँ ही नहीं मिल रही जिसकी वजह से Poverty बढ़ रही है।
Third is increase in prices. वस्तुओं के प्राइजेस बढ़ने से भी गरीबी बढ़ती है, क्योंकि लोग परचेज नहीं कर पाते तो वो खा नहीं पाते, खा नहीं पाते तो उनकी जो वो Poverty लाइन के नीचे आ जाते हैं। Low net national income, net national income हमारे देश की बहुत कम है, जो लोगों में पैसा इतना नहीं मिल पा रहा। तो ये आपने एनी फाइव पॉइंट्स काजेज़ के लर्न करने हैं। Okay, next topic is measures to eradicate poverty, कि कैसे कम की जा सकती है Poverty. बिल्कुल इजी टॉपिक है। जो पॉइंट्स हमने प्रॉब्लम्स में डिस्कस किए उनको दूर करना है। वहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि पॉपुलेशन प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे पॉपुलेशन कंट्रोल आ गया। वहाँ पे हमने पढ़ा कि अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, इसीलिए गरीबी ज़्यादा है। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट गवर्नमेंट को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नौकरियाँ प्रोवाइड करें। आपने ये टॉपिक रीड करना है, अगर कोई डाउट हुआ तो आपने मेरे से कंसल्ट करना है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है last, measures undertaken by government. तो गवर्नमेंट ने बहुत सारी योजनाएँ बनाई ताकि गरीबी को दूर किया जा सके। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Okay, thank you.